तो स्वागत आप सभी का इए आटिकल ब्लोग यूट्यूब चनल पर आज किस वीडियो में आपको बता हूँ आप जीओ फोन के बारे में जी हाँ जीओ ने एक नया फोन लांच किया जिसका नाम है जीओ फोन टू और ये जीओ फोन नेक्स्ट वर्जिन है और ये भी एक फ बात करेंगे हम इस वीडियो में तो अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीस इस वीडियो को लाइक करें और इसको शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना हुले तो आए जानते हैं कि जीओ फोन टू कब लांच हो रहा है तो जीओ फोन टू जो है वो आज और इस फोन की जो फ्लेश सेल है फॉस्ट फ्लेशल वो है 16 अगस्ट 2018 को बारा बजे यानि दो पहर बारा बजे में आप इसको खरीद सकते हैं 12 प्यम पर और ये जो फोन है वो आपको मिलेगा 299 2999 रुपीज का यानि लगबग 3,000 रुपे में आप इसको खरीद सकते हैं क आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसको फ्लेशल है फॉस्ट फ्लेशल वो है 16 अगस्ट 2018 को ऐसे बहुत सारे फ्लेशल भी आएंगे तो अगर आप इस फ्लेशल में नहीं खरीद पाते हैं इस फोन को तो कोई बात नहीं आप जो भी फ्लेशल आएगा उसमें आप इस फोन को खरीदने कोशिश कर सकते हैं तो इसको आप माई जियो एप और जियो डाट कॉम से खरीद सकते हैं यहां पर दो जगे पर यह एविलेबल है तोनों जगे से आप खरीद सकते हैं जो टाइमिंग है वो है 12 पीम स्ट्रिक्ट है मैं जान लेते हैं उसके बाद हम देखेंगे कि हम इस फोन को कैसे बयर कर सकते हैं तो अगर हम नेट्वर्क की बात करें तो इसमें 2 4G LTE सपोर्ट करता है डिस्प्ले की बात करें तो यहां पर 2.4 इंच की आप को यहां पर TFT स्क्रीन की डिस्प्ली मिलेगी जिसकी और CPU की बात करें तो यहां पर जो CPU है वो 1 GHz डूल को प्रोसेसर पर रन करता है और बैटरी सेम है जो कि जियोफोन में भी था 2000MH की यहां पर आपको लायन बैटरी मिल रही है टॉक टाइम आपको यहां पर 6 घंटे का मिलेगा और स्टैंड बाइए आपको यहां पर 150 अबरे मिल रही है जिऊफोन में भी सेम था और जिऊफोन तूमे भी रही में एकसिपेंड़ी बात करें तो यहां पर आप को 128 GB तक आप एकस्पेंड कर सकते हैं अपने एक्सिनल मेमोरी काड को जो कि काफी ज़ादा है कैमरा की बात करेता आपको यहां पर सेम वही कैमरा म सकते हैं rare camera की बात करें तो यहाँ आपको 2-megapixel का rare camera मिल रहा है multimedia supportable है और यहाँ पर इंडिया language support करता है यह phone जिसमें आपको 22 Indian languages का support मिलेगा ऐसे बहुत सारी features है इस phone में apps की बारबात करें इसमें जो basic जितने वी जियो apps है वो वगला वो सारी चीजिए यहाँ पर करेंगे औप और दूसरे app को भी डानीट कर सकतें geo app शे और या परued ईडूर से अगर आये आप देख लेते हैं कि हम कैसे जीओ फोन टू को बाई कर सकते हैं तो जीओ फोन टू बाई करने के लिए आप जीओ डॉट कॉम या फिर माई जीओ एप पर जाएए वहाँ पर आपको बाई नाओ का ओप्शन मिल जाएगा करेक्ट 12 बजे वहाँ से आप इस फोन को book कर सकते हैं online और आपको अपना address, name, phone number वगयर है यह सब डालनी पढ़ेंगी जो basic requirement है उसके बाद आपको 2,99 रुपे पे करना पड़ेगा इतना पे करनने के बाद आप इस फोन को order कर पाएंगे आई आप जानते हैं जियो फोन टू और जियो फोन की बीच में क्या difference है अगर difference की बाद करें तो बस जो difference है वो आपको दिख जाएगा मतलब जो major difference है वो design और लूप में ही है जो इसका अगर आप जियो फोन टू को देखेंगे तो आपको आप एक क्वेटी कीपेड मिल रहा है जो कि यही एक डिफरेंस है जियो फोन और जियो फोन टू में तो बाकी सारी चीज़ है अगर हम देखें यहां पर बैटरी की तो बैटरी सेम है screen size भी सेम है resolution भी आपको लगबक सेम ही मिल रही है प्रेम भगेरा internal storage external storage बस यहां पे अंतर है कि आप यहां पर जियो फोन टू में आप sd card लगा सकते हैं इसमें micro sd लगा सकते हैं तो यह इ जिओ फोन टू में और अगर प्राइस की बात करें यहां पे तो जिओ फोन जय है वह आपको लगबक ज्यादा ज्यादा पंद्रा सो रुपए तक कर मिल जाएगा कहीं कहीं जगा आपको तेयरो सो चॉदा सो रुपय का भी मिल जाएगा यह फोन तो और जिओ फोन टू की बात करें तो यहां पर आपको पेक करने पड़ेंगे तीन हजार रुपए तो अगर आप सोच रहें कि आप जीओ फोन को छोड़के जीओ फोन टू लेने का तो देखिए कि यहां पर जीओ फोन टू है वो काफी महेंगा है अगर देखा जाए क्योंकि इसमें जो सारी चीजे वह जीओ फोन वन में एवेलेबल है बस यहां पे वर्टी की पेड और तरह लूप में डिफरेंस है बाग की सारी चीजे सेम है रैम वगेरा इसकी जो कन्फिगरेशन है वो सारी की सारी सेम है तो पर्फॉर्मेंस में कोई ज्यादा फर्क नहीं पढ़ने वाला डिजाइन क वह काफी अच्छी है ज्योफोन से लकीन यहाँ पर आपको 15 50 Mirror Extra आपि करने प्रेक करने पड़ेंगे जो कि रिफन अवल नहीं है lifetime को तो जीओ फोन में आपको जो पंद्रसों रुपे आप दे रहे हैं वो रिफंडबल है आप तीन साल यूज करने के बाद आप को सारा पैसा वापस मिल जाएगा जीओ फोन में लेकिन अगर आप यहाप जीओ फोन टू खरिदते हैं तो आपको एक रुपए भी वापीस नहीं मिलेगा यहां पर कंपनी ने बोला है कि हम इस बार कोई रिफंडबल या फिर कोई भी इस तरिके का ओफर नहीं दे रहे हैं यूजर्स को तो अगर आप इस फोन को खरिदते हैं तो पूरे के पूरे पैसे पेल करने पड़ेंगा और आपको एक रुपे भी वापिस रिफं अगर आपको फीचर फोन चलाने का इच्छा है तो अगर आप दो यह तीन हजार रुपे एक्स्ट्रा मिलाएंगे तो आपको एक स्मार्टफोन आ जाएगा शाओमी का या फिर ऐसे बहुत सारी स्मार्टफोन आ गये मार्केट में जिसमें आपको पांच हजार में दो इत触्सा कैमरे वीमिल दाएगा ett.sso, गाईheen आउप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो के साथ तब तक ले जैहिं जै भारत